नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। फिर से एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आपके समक्ष हाजिर हैं। हमारा भारत देश अनेक प्रकार की वनस्पतियों से भरपूर है। हमारे इस विशाल देश में प्रकृति रूप से पेड़ पौधों और चमत्कारिक जड़ी बूटी की भरमार होती है। दोस्तों, ये जड़ी बूटियों और पेड़ पौधे बहुत ही अनमोल होते हैं। हमारे आसपास में होते हुए भी हमें इसकी जानकारी नहीं होती, इसी कारण हम इसे बेकार समझ लेते हैं, लेकिन ये बेकार नहीं होते। दोस्तों, हमारे रोज़ाना ज़िंदगी में चमत्कारिक और पेड़ पौधों रोज़ देखते हैं, लेकिन इसकी सही जानकारी और सही पहचान न होने के कारण हम इसे सही लाभ नहीं ले सकते और अनेक प्रकार की बीमारियों से जूझ रहे होते हैं। दोस्तों, हमारे आसपास में खेतों में, खलिहानों में और कई अन्य जगहों में पाए जाने वाले ये पेड़ पौधे जो होते हैं, जो हमारी बीमारियों में दूर करने में कारगर होते हैं। दोस्तों, ऐसे ही एक औषधीय के बारे में हम आपको बताएंगे। आज हम बात करते हैं शीशम की। तो दोस्तों, आज हम आपको शीशम के पेड़ के बारे में अवगत कराएंगे। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, अगर वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाइए, और जिससे हमारा मोटिवेट बढ़ता रहे। दोस्तों, आज हम बात करते हैं शीशम की उपयोगिता फर्नीचर को बनाने में और आदि कामों में प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, शीशम एक औषधीय दृष्टि से भी शीशम की उपयोगिता कम नहीं है। शीशम की तीन प्रजातियां होती हैं, काली, सफ़ेद और पीली। दोस्तों, यह पेड़ हमारे भारत देश में हर जगह होता है। दक्षिण भारत में यह कम है। इसके पेड़ अक्सर सड़क के किनारे पाए जाते हैं। दोस्तों दोस्तों सभी जगह पर आसानी से मिलने वाला शीशम बहुत ही उपयोगी और कारगर है। दोस्तों, शीशम त्वचा रोगों में, कुष्ठ रोगों में, धात रोगों में और पीरियड के रोगों में और प्रमेह, जोड़ों के दर्द और उल्टी के रोगों में अत्यंत प्रभावकारी है। दोस्तों, शीशम क्षत्रिय जात का वृक्ष है। यह वनस्पति जगत के फैबसी कुल का सदस्य है। दोस्तों, शीशम सर्वत्र पाया जाने वाला एक मध्यम श्रेणी का सदाहरित वृक्ष है। दोस्तों, असम, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब, राजस्थान सहित संपूर्ण भारत में बहुत से मिलने वाले छायादार वृक्ष है।
ये प्राय सड़कों के किनारे लगा हुआ मिल जाता है। दोस्तों, यह छोटा किंतु सघन चिकनी और चमकीली पत्तियों वाला एक स्वच्छ दिखाई देने वाला वृक्ष है। देख लीजिए आप, ये जो वृक्ष दिख रहा है, इसकी पत्तियाँ बहुत ही चिकनी दिखाई देती हैं और दोस्तों, यह बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों, पत्तियाँ संलग्न किनारे एवं नुकीले शीर्ष वाली और जलीय विन्यास युक्त होती हैं। दोस्तों, इसके जो फूल दिख रहे हैं, फूल छोटे-छोटे एवं गुच्छे के विकसित होती हैं। दोस्तों, यह चपटे और फलीदार दो से चार बीजों वाले होते हैं। यह वृक्ष की लकड़ी अत्यंत मजबूत होती है दोस्तों, इसलिए फर्नीचर, इमारत आदि में इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, आइए इसके फायदे के बारे में आपको अवगत करा दें। दोस्तों, आइए जानते हैं शीशम के क्या-क्या उपयोग हैं। दोस्तों, रक्त प्रदर और श्वेत प्रदर में शीशम का उपयोग बहुत ही लाभकारी है। शीशम के 10 से 12 पत्तों को पीसकर 10 ग्राम मिश्री को 200 ग्राम पानी के साथ 21 दिन तक सेवन करने से लाभ होता है। यदि दोस्तों ठंड के दिन हों तो एक से दो काली मिर्च पीसकर इस औषधि में मिलाकर सेवन करना चाहिए। आवश्यक आहार विहार का पूरा ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, गर्म मसाले, तला हुआ भोजन और चिकनी मैदा, बेसन, चाय, कॉफ़ी आदि का सेवन ना करें। फल और हरी सब्जियों का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, यह बहुत ही लाभ देता है। दोस्तों, साइटिका में अगर किसी को साइटिका का दर्द है दोस्तों, तो 40 ग्राम शीशम की छाल को पीसकर 250 ग्राम पानी में उबालें। जब पानी एक चौथाई रह जाए, फिर इसे छान कर दोबारा चूल्हे पर रखें और उबाल कर काढ़ा कर लें। दोस्तों, जब यह ठंडा हो जाए तो इसे 10 ग्राम की मात्रा में दूध के साथ दिन में तीन बार 21 दिन तक सेवन करने से चमत्कारिक लाभ होता है। दोस्तों, साइटिका के रोगी को खट्टे व कसैले या पचने में जो कठिन हो वो पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए और मालिश करनी चाहिए। और दोस्तों, आँखों के दर्द में शीशम की पत्तियों का रस शहद में मिलाकर लगाने से आँखों के दर्द में लाभ होता है। दोस्तों, रक्त विकार में दोस्तों 500 ग्राम शीशम की लकड़ी का बुरादा डेढ़ किलो पानी में आठ घंटे तक भिगोकर रखें और फिर उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तो छान कर देसी चूड़ का बूरा मिलाकर शरबत की तरह रोजाना पीने से खून साफ होता है। यह प्रयोग नियमित 40 दिन तक करना चाहिए। यह प्रयोग रक्त विकार और बलगम वाली खांसी और खूनी बवासीर में लाभकारी है।
दोस्तों, फोड़ा फुंसी में इसके लिए बहुत ही कारगर जड़ी बूटी है। दोस्तों, शीशम के 10 से 15 पत्तों का काढ़ा बनाकर 21 दिन तक सुबह शाम पीने से लाभ होता है और फोड़ा फुंसी खत्म हो जाते हैं। दोस्तों, मासिक धर्म में जो मासिक धर्म में जो महिलाओं को दर्द की समस्या होती है, ऐसे में दोस्तों 10 से 15 शीशम के पत्तों का काढ़ा 50 ग्राम की मात्रा में सुबह और शाम पीने से कष्टकारी मासिक धर्म में लाभ होता है। दोस्तों, महिलाओं को अगर स्तनों की सूजन है तो दोस्तों इसके लिए दोस्तों शीशम के पत्तों को गर्म करके स्तनों पर बांधने से और शीशम के पत्तों की भाप देने से स्तनों की सूजन खत्म हो जाती है। दोस्तों, कुष्ठ रोग में 10 ग्राम लकड़ी का बुरादा लेकर 125 ग्राम पानी में उबालें, आधा पानी बच जाने पर इसे छान लें और ठंडा होने पर इसका सेवन करें। इसका सेवन नियमित रूप से सुबह शाम करने से लाभ होता है। दोस्तों, सुजाक में शीशम के पत्तों का काढ़ा बनाकर सुबह शाम पीने से सुजाक का दर्द जल्दी दूर हो जाता है और तीव्र दर्द भी ठीक हो जाता है। दोस्तों, मिर्च, तला हुआ भोजन और चाय बहुत से परहेज रखें और दोस्तों दूध में पानी मिलाकर, मिश्री मिलाकर शरबत बना लें और दिन में तीन बार इसका सेवन करें। दोस्तों, मूत्र संक्रमण में अगर मूत्र में इन्फेक्शन हो गया है दोस्तों, इसके लिए दोस्तों शीशम के पत्तों का 50 ग्राम काढ़ा प्रतिदिन दो से तीन बार पीने से लाभ होता है। दोस्तों, अगर उल्टी की समस्या है तो एक कप शीशम की पत्तियों का सेवन करने से उल्टी में राहत होती है। दोस्तों, प्रमेह रोगों में प्रमेह रोगों में शीशम की छाल का काढ़ा पीने से लाभ होता है। इसलिए 50 ग्राम छाल को दो गिलास जल में आधा रह जाए तब यह उबाल कर काढ़ा बनाएँ और इसको सुबह शाम पीने से लाभ होता है। दोस्तों, धातु रोगों में अगर धातु की शिकायत है दोस्तों तो इसके लिए दोस्तों शीशम के पत्ते आठ से दस लें और इसमें 25 ग्राम मिश्री मिलाकर घोंट कर पीस कर प्रातः शौच जाने के 15 मिनट बाद साधारण जल से नियमित सेवन करने से धातु रोगों में लाभ होता है। दोस्तों, जोड़ों के दर्द में शीशम के बीजों का तेल और घास लेट मिलाकर उससे मालिश करने से जोड़ों के दर्द में बहुत ही लाभ होता है। दोस्तों, जुकाम होने पर अगर जुकाम हो गया है दोस्तों सर्दी के कारण, तो दोस्तों इस स्थिति में शीशम के आठ से दस पत्तों को लीजिए और दोस्तों एक गिलास पानी में उबालिए। जब पानी आधा रह जाए तो इसे छान लीजिए और दोस्तों छान कर इसे एक से दो बार सेवन करने से सर्दी का प्रकोप दूर हो जाता है और जुकाम भी ठीक हो जाता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब करें और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।